हेलो दोस्तों, pardesi flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ बहुत ही जरूरी अपडेट है। खास तौर पर भारत में निर्मित covaxin को लेकर बड़ी अपडेट है। इसके अलावा जो लोग इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, उनके लिए 15 नवंबर तक आखिर टिकट इतने महंगे क्यों हो चुके हैं, और इसके अलावा दोस्तों 10 नवंबर से किस रूट पर नई फ्लाइट शुरू होने जा रही है इंडिगो की, उस पर भी मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो पहली और बड़ी अपडेट दोस्तों भारत में निर्मित covaxin को लेकर है। तो 3 नवंबर को ही WHO ने एक लंबे जद्दोजहद के बाद covaxin को मान्यता दे दी थी, covaxin को अप्रूवल दे दिया था। उसके बाद दुनिया भर के देश covaxin को मान्यता देना शुरू कर चुके हैं। इसके संबंध में उन्होंने नोटिफिकेशन जारी करना शुरू कर दिया है और अपने सिस्टम को भी अपडेट करना शुरू कर दिया है। तो अब गल्फ के देश बहरीन ने भी covaxin को ट्रेवल के लिए मान्यता दे दी है। अगर आपने इंडिया में covaxin लगवा रखी है तो आप बहरीन के लिए भी ट्रेवल कर पाएंगे। और इसके अलावा मलेशिया ने भी कल ही covaxin को अप्रूवल दे दिया है। अगर आपने इंडिया में covaxin लगवा ली है तो आप मलेशिया के लिए भी ट्रेवल कर पाएंगे। तो 3 नवंबर को जैसे ही WHO ने covaxin को मान्यता दी, उसके बाद ये रास्ता साफ हो गया कि आप चाहे इंडिया में कोविशील्ड लगवाए हों या फिर covaxin लगवाए हों, आप अलग अलग देशों की यात्राएं कर पाएंगे। पहले भी कई देश मान्यता दे चुके हैं, Nepal, Iran, Oman, Mauritius, Philippines, Sri Lanka, Greek, Mexico, Zimbabwe, Australia, Estonia, Kyrgyzstan, फिलिस्तीन, मंगोलिया। तो ये सारे देश पहले ही मान्यता दे चुके हैं। लेकिन 3 नवंबर के बाद जब से WHO की तरफ से मान्यता मिली है covaxin को, तो अब दुनिया के जो देश हैं वो अब मान्यता देना शुरू कर चुके हैं और उन्होंने इसके संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी करना शुरू कर दिया है। तो अब बहरीन ने भी covaxin को मान्यता दे दी है। इसके अलावा दोस्तों कल ही मलेशिया ने भी covaxin को मान्यता दे दी है। अब अगर आपने इंडिया में चाहे कोविशील्ड वैक्सीन लगवाई हो या फिर covaxin लगवाई हो, तो आपको अब टेंशन करने की जरूरत नहीं है कि covaxin अगर आपने लगवा रखी है तो आप ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। तो covaxin लगवाने के बाद भी अब आप ट्रेवल कर पाएंगे WHO के अप्रूवल के बाद। अगर आप बहरीन जाना चाहते हैं, आपने covaxin लगवा रखी है, तो आपको 10 दिन क्वारंटीन भी नहीं करना होगा। इसके अलावा आपका प्री अराइवल टेस्ट भी नहीं होगा, यानी आपको PCR test भी कराने की इंडिया में कोई ज़रूरत नहीं है। विदाउट PCR test आप बहरीन के लिए ट्रेवल करेंगे। जब आप बहरीन पहुंच जाएंगे तब आपका PCR test होगा। तो बहरहाल दोस्तों ये covaxin को लेकर अपडेट है कि covaxin लगवाने वाले अब ट्रेवल कर पा रहे हैं कई सारे देशों में। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया से दुबई फ्लाइट को लेकर है। तो इंडिया से दुबई फ्लाइट के टिकट अचानक बहुत महंगे हो चुके हैं 15 नवंबर तक के लिए। तो 15 नवंबर तक के लिए टिकट बहुत ही महंगे हो चुके हैं। इसकी वजह यह है कि इंडिया से जो भी लोग सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, और उनकी छुट्टी जो हुकूमत ने बढ़ाई है वो 30 नवंबर तक बढ़ाई है, तो उनको 15 नवंबर तक हर हाल में निकलना है।
इसके अलावा 14 नवंबर को T20 world cup का फाइनल है दुबई में, तो उस सिलसिले में बड़ी संख्या में भारतीय इस समय दुबई जा रहे हैं। तो 15 नवंबर तक जो भी फ्लाइट के टिकट हैं वो बहुत ही महंगे हो चुके हैं। आमतौर पर इंडिया से दुबई के लिए अभी तक जो टिकट चल रहे थे वो 20,000, 21,000, 22,000 के दरमियान थे, लेकिन अब 28,000, 29,000, 30,000 और इससे ऊपर भी टिकट के दाम निकल चुके हैं। तो बहरहाल ये दुबई फ्लाइट को लेकर है कि 15 नवंबर तक इंडिया से दुबई के लिए टिकट बहुत ही महंगे हो चुके हैं। अगली अपडेट दोस्तों इंडिगो एयरलाइंस की तरफ से है। तो इंडिगो एयरलाइंस 10 नवंबर से नई फ्लाइट संचालित करने जा रही है। ये नई फ्लाइट जो होगी वो अहमदाबाद रांची के दरमियान होगी। हफ्ते में 4 दिन ये फ्लाइटें संचालित होंगी। इससे पहले इंडिगो एयरलाइंस कई सारे रूट पर अपने फ्लाइट को संचालित करना शुरू कर चुकी है। अहमदाबाद जोधपुर के दरमियान, बेंगलुरु राजकोट के दरमियान, कोलकाता कोयम्बटूर के दरमियान, दिल्ली त्रिवेंद्रम के दरमियान, डिब्रूगढ़ और दीमापुर के दरमियान भी इंडिगो की तरफ से फ्लाइटों का संचालन शुरू हो चुका है। और इसके अलावा अब जो फ्लाइट शुरू होने जा रही है वो 10 नवंबर से अहमदाबाद रांची के दरमियान शुरू होने जा रही है। हफ्ते में 4 दिन फ्लाइटों का संचालन होगा। तो इंडिगो बड़े पैमाने पर डोमेस्टिक फ्लाइटों का भी संचालन शुरू कर चुकी है। तो बहरहाल दोस्तों ये कुछ आज की अपडेट थी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर। आगे कोई और जरूरी अपडेट होगी, आपके काम के लायक अपडेट होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।